स्वागत है गाइज आप सबका हमारे चैनल पे। मैं हूं Akash Singh और भाई आज मैं बताने वाला हूँ 5 ऐसे Pokemon जो हमारे गेम में है और वो सबसे बेहतरीन है। मतलब लिटरली एक S type B SSR से ज़्यादा बेहतर होगा जो Pokemon मैं आपको बताने वाला हूँ। ये जो 5 Pokemon है ये टीम में रखने लायक होते हैं और गाइज लिटरली ये बहुत कम ट्रेनर्स इन Pokemon के बारे में जानते होंगे जो मैं आज बताने वाला हूँ। डेफिनेटली आखिरी के 2 Pokemon तो भाई बहुत ही कम प्लेयर्स जानते होंगे। अगर आपको ये पहली बार पता चलेगा ज़रूर कमेंट करके नीचे बताना, क्योंकि मेरे को हाल ही में ये पहली बार पता चला था। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं भाई पाँचवें नंबर Pokemon की, जो ऑब्वियसली बहुत ही बेहतर Pokemon है, पर प्रॉब्लम ये है कि ये SR category में आता है। जिस Pokemon के बारे में मैं बात करने वाला हूँ गाइज उसका नाम है ज़ोरोआर्क। जी हाँ गाइज, ये ज़ोरुआ का लास्ट फॉर्म है, एक डार्क टाइप Pokemon, और इसके बारे में बात करेंगे अच्छा खासा रीज़न भी है। ठीक है, तो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ ये Pokemon कैसा होता है। हमारे स्टोर में होता है पर ये दूसरी जगह पे भी अवेलेबल होता है। मेरे को पहले दिखा देता हूँ, ठीक है, कहाँ गया, ये रहा। तो भाई ये सबसे बेहतर Pokemon है फिलहाल के लिए डार्क सूट के यूज़र्स के लिए, जो स्पेशल अटैक यूज़र होते हैं ना उनके लिए एक बहुत ही अच्छा Pokemon है। ये गेम का चीपेस्ट, मतलब सेकंड या फिर ठीक है हाँ, ये गेम का सबसे ज़्यादा सस्ता SR Pokemon है। लिटरली ये सबसे ज़्यादा सस्ता है गाइस, क्योंकि इसका जो आखिरी फॉर्म है या फिर जो सबसे पहला फॉर्म है जो है ये ज़ोरुआ, ये जो है ये ग्रास में अवेलेबल है। तो अगर आपको नहीं पता मैं बता देता हूँ, ये हमारे ग्रास में अवेलेबल है, जहाँ पर डियालगा का गिल्ड वॉर बॉस होता है ये वहीं पर मिलता है। ठीक है, तो ये वाला है डियालगा का गिल्ड वॉर बॉस, ठीक है, तो यहीं पे मिलता है। और भाई ये आराम से आप अनलिमिटेड पकड़ सकते हो, ईजिली R2 बना सकते हो, R2 awaken 2 कर सकते हो। और एक बार मेरी बात मान लो, अगर एक बार ये R2 awaken 2 हो गया ना तो आपको कोई नहीं रोक सकता। और मूव्स भी कमाल के होते हैं, एबिलिटीज़ भी कमाल की होती है। बेसिकली एबिलिटीज़ मूव एक Pokemon को ज़्यादा बेहतर बनाते हैं और वो कितना ईजीली अवेलेबल होता है इस बात पर भी बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होता है। और ये Pokemon उस हर चीज़ में ज़्यादा बेहतर बैठता है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो ये ग्रास में है, मतलब आप चल चल के पकड़ के हर दिन, अगर आप एक दिन में एक ज़ोरुआ ही पकड़ते हो ना तो आप 3 दिन में एक ज़ोरुआ बना सकते हो और आराम से आप मेगा बना सकते हो, R2 बना सकते हो, R2 awaken 2 तक लेके जा सकते हो, R7 तक बना सकते हो। मैं कई ऐसे प्लेयर्स को जानता हूँ जिन्होंने ग्रास में चल चल के इसे R2 बना लिया या फिर मेगा बनाया। मैंने खुद अपने दोनों अकाउंट्स में ग्रास से पकड़ के मेगा बनाए जो फैटर्स में काउंट होते हैं उसके लिए। तो ये Pokemon सबसे ज़्यादा बेहतर होता है। और मैं आपको एक चीज़ भी बताता हूँ इसके बारे में, मैं आपको इसके मूव सेट्स भी दिखा देता हूँ। ये जो ज़ोरुआर्क देख रहे हो, मैंने इसे वाइल्ड से पकड़ के बनाया। और मूव्स के बारे में बात करते हैं, इसके पास एजिलिटी जैसा मूव है जो सीजोर के पास भी होता है, इसके पास भी है। और R2 move इसका ये देख सकते हो, स्पेशल डिफेंस, सॉरी डिफेंस को -1 करता है। ये थोड़ा प्रॉब्लम है, इसको स्पेशल डिफेंस -1 करना चाहिए था, पर ये डिफेंस -1 करता है, कोई नहीं। ये नेस्टी प्लॉट यूज़ कर सकता है। एजिलिटी इसके इंटरनल में, ये दोनों मूव्स इंटरनल में ही है। और आप इसके साथ चाहो तो इसका मूव ये जो नाइट डेज भी दिया गया ये भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इसके साथ और भी मूव्स होते हैं, पर एक बार आप ऑनेस्टली ट्राई करो तो फ्लेम थ्रो ज़्यादा अच्छा होगा या फिर ग्रास not, ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। पर क्या इसके पास ग्रास not है? मैंने शायद देखा हुआ था कभी, याद नहीं आ रहा, ये रहा ग्रास not यहाँ पर है। और बहुत सारे मूव्स हैं भाई इसके पास, जो देखो वो आपको यहाँ पे मिलेगा। मूव शैडो बॉल भी है, बहुत सारे मूव्स हैं। और स्पेशल अटैक वाइज ठीक ठाक है, इतना भी खास नहीं होगा, पर आप चीपेस्ट SR Pokemon और क्या ज़्यादा एक्सपेक्ट करोगे। ये ग्रास में आपको चलते फिरते मिल जाएगा और डार्क सूट वालों के लिए, स्पेशल अटैक यूजर्स के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है। मूव्स की बात कर ले और एबिलिटीज़ की बात करो, आपको 4 कॉर्ड एबिलिटी मिल जाएगा, पर वो सिर्फ R2 में मिलेगा। और मेगा में जो मिलेगा ये एबिलिटी, जब भी आप किसी Pokemon को नॉकआउट करोगे आपका अटैक स्टेटस इंक्रीज हो जाएगा। पर ये स्पेशल अटैक इंक्रीज करेगा या नहीं ये मेरे को अभी तक नहीं पता, तो मैं इसके बारे में कोई टिप्पणी नहीं करूँगा, ठीक है। टिप्पणी या फिर ऐसी कुछ बोलते हैं मैं वो नहीं करूँगा। फिलहाल के लिए मैं इतना ही जानता हूँ, 4 कॉर्ड सबसे ज़्यादा बेहतर होगा, आपका जो डिफेंस होगा वो गॉड लेवल पे होगा। स्पेशल डिफेंस का लेना देना कुछ नहीं होता, 4 कॉर्ड सिर्फ आपके डिफेंस को बूस्ट करता है, स्पेशल डिफेंस को नहीं। मतलब जितना भी डैमेज होगा आधा मिलेगा आपको उसका डैमेज। तो मतलब यही आप सिंपली मान लो कि आपका डिफेंस बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। अब जो पांचवा Pokemon है वो है गाइस हैक्सरस। जी हाँ भाई, सिंपली जैसे ये Pokemon ग्रास में मिलता है और ये ईजी R2 है, SR category का चीप Pokemon है, वैसे भी फोर्थ Pokemon जो है हैक्सरस वो भी चीप Pokemon है। बेसिकली XU जो होता है उसका लास्ट फॉर्म है, पर उस ऊपर वाला जो फॉर्म है उसका नाम मेरे को याद नहीं, वो ग्रास में अवेलेबल है। मतलब इससे भी आप ईजिली R2 बना सकते हो। और सबसे अच्छी बात, उसके पास मूव्स की कमी नहीं है, उसके पास प्रेशर एबिलिटी है, उसका मोल्ड ब्रेकर एबिलिटी है, और Pokemon तेज़ भी है। बहुत तेज़ तो नहीं है पर फिर भी तेज़ी के मामले में वो तेज़ है। और उससे भी ज़्यादा अच्छी बात वन हिट के वो कर सकता है। उसके बाद मूव है, शायद ग्लोटलोस मूव का नाम है या फिर ऐसे ग्लोटीन या फिर ऐसे कुछ नाम है उसका, पर वन हिट के वो कर सकता है। मैंने मास्टर लीग में इस्तेमाल किया है। और विद मोल्ड ब्रेकर शायद वो उस Pokemon को भी मार दे जो नॉर्मली उससे इम्यून होते हैं, मतलब वन हिट के वो नहीं किए जा सकते, जैसे टरांट और फोर्ट्रेस, पर शायद ये उनको ही मार देगा क्योंकि मोल्ड ब्रेकर है जो ऑब्वियसली ये करना चाहिए। पर सिर्फ घोस्ट टाइप है जो इसके वन हिट के उसे बच सकते हैं, पर उससे क्यों बचना, आपके पास एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग जीमो भी है और आपके पास ड्रैगन डांस जैसा ऑप्शन है और आपके बहुत सारे ऐसे मूव्स हैं जो ईजिली इस Pokemon को मार सकता है। प्लस वो टॉन्ट भी यूज़ कर सकता है, तो dragon dance plus taunt Pokemon जहर है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, शायद ये यहीं पे मिलता है जहाँ पे मोल्ट्रेस मिलता है, शायद वो वहीं पे मिलता है। और ये ज़ोरोआर्क के बाद ये भी बहुत चीप है। बेसिकली वो आपको डार्क सूट के लिए मिलेगा, ये आपको ड्रैगन सूट के लिए मिल जाएगा। तो यहीं पर होना चाहिए, मैंने देखा हुआ है। तो देखते हैं कहाँ गया, यहाँ पर गिबल है और ये रहा। अच्छा गिबल यहाँ पर भी डाल दिया गया। अच्छा मेरे को याद है गिबल था, अभी मैंने अपने VIP 0 पकड़ा हुआ है, पर VIP वाले में आज तक मैंने गिबल नहीं पकड़ा है। पर कंपेयर टू गारचॉम्प ये ज़्यादा अच्छा है, ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसका नाम क्या है देख लेते हैं, कुछ होगा पता नहीं, शायद हेक्सरस क्या इससे पहले वाला फॉर्म ये वाला है। और ये Pokemon यहीं पर आपको मिल जाएगा। और ट्रस्ट मी गाइज, पहला अगर आपने ढूंढ लिया, पहले ढूंढने में आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी, अगर ग्रास से पकड़ रहे हो ना कोई भी पहला Pokemon आपको बहुत ज़्यादा टाइम लेगा, या फिर जब आप बहुत दिनों के बाद फिर से उस पर ट्राई करो तब बहुत ज़्यादा टाइम लेगा। पर एक बार आपको मिल गया और हर दिन आप उस ग्रास पे आते हो तो ईजिली आपको मिल जाएगा और आराम से आप इसे ऑटो बना सकते हो। और ये बहुत अच्छा Pokemon है, मैं आपको हेक्सरस का दिखा देता हूँ। फिलहाल तो मेरे पास हेक्सरस नहीं है, पर यहाँ से देख लेंगे उसमें क्या है।
तो ये हमने किया क्लियर। अब डालते हैं हैक्सरस, हैक्स लिख देना काफ़ी होगा, तो हम हटा देते हैं, ठीक है। ये रहा हुआ हैक्सरस, ये तेज़ होता है, ठीक है, 105 स्पीड बहुत होता है, कम नहीं होता। कंपेयर टू ऐसे Pokemon जिनका स्पीड 90 के नीचे रहता है उनसे ज़्यादा बेहतर है। 120 स्पीड मेगा हैक्सरस R2 का होता है और इसका मूव्स भी वैसे ही होते हैं। आप ड्रैगन क्लो रख सकते हो, ड्रैगन डांस भी है। और ये इंटरनल में सबसे अच्छी बात ये इंटरनल है, ड्रैगन टीयर जो R2 move है वो भी आपको दिया गया, स्पीड इंक्रीज करता है एक स्टेज, तो तेज़ है। और ये है 1 hit KO move, sword dance भी है इसके पास और ये टॉन्ट भी यूज़ कर सकता है। ये देखो Pokemon बहुत ही ज़्यादा सही है, प्रोटेक्ट भी है, तो अगेंस्ट VIP आप प्रेशर का इस्तेमाल कर सकते हो प्रोटेक्ट के साथ उनके डबल जी मूव्स को वेस्ट करने के लिए। और ये Pokemon बहुत ही ज़्यादा सही होगा और एज ए चीप SR के कैटेगरी में ईजिली R2 बनने वाला Pokemon में से एक है, जो मेरे ख्याल से सिर्फ दो ही हैं, मेरे हिसाब से शायद तीन भी हो सकते हैं या फिर चार, पर मेरे को अभी जितना याद आ रहा है हैक्सरस और ज़ोरोआर्क, ये दो ऐसे Pokemon जो बहुत ही जल्दी R2 बनाए जा सकते हैं कंपेयर टू गारचॉम्प, क्योंकि वो गिबल पकड़ो, उसको गबाइट में इवॉल्व करो, फिर होता है Garchomp. Same goes for Tyranitar, जिसको लार्बिटार पकड़ो, फिर आप उसे प्यूबिटार में इवॉल्व करो, फिर जाकर टरानाटॉर बनता है। तो उस चीज़ के कंपैरिजन में ये थोड़ा जल्दी बन जाता है। नंबर 5 और नंबर 4 के जो Pokemon है इस पर नज़र रखना, पर नंबर 3, 2 और 1, स्पेशली 2 और 1, उन पर अगर आपके नज़र नहीं पड़ी ना अभी तक, आज पड़ जाएगा, बहुत ही बेहतरीन Pokemon हो गया। तीसरे नंबर पर Pokemon आता है गाइस, वो है स्नोरलैक्स, वो है नॉर्मल वाला। अब इसमें क्या खास है मैं आपको बता देता हूँ, तो अगर आपको पता नहीं होगा तो मैं बता देता हूँ। स्नोरलैक्स के पास एक बहुत ही अच्छी एबिलिटी है, उसका नाम है रीफ, ठीक है, रीफ जिफ, ठीक है, याद ही आ रहा, रिजेफरेट, या ठीक है, हाँ रीफ, ये बार बार ये टंग पे अटकता है मेरे को, ये बहुत ज़्यादा अनोइंग लगता है, ठीक है। रिजेफरेट एबिलिटी है इसके पास, जिससे ये नॉर्मल टाइप मूव्स को आइस टाइप में कन्वर्ट कर देता है। और लिटरली आप एक मूव सेट जो मैं बता रहा हूँ, power punch, R2 move, rest, sleep talk, इससे कोई भी Pokemon इम्यून नहीं होगा। पहले जो सिंपल स्नोरलैक्स पर अगर यूज़ करोगे तो घोस्ट टाइप Pokemon आपकी वाट लगा देंगे, आपको कोई भी मूव ठीक नहीं, मतलब ठीक से लगेगा ही नहीं और ज़्यादा डैमेज नहीं दोगे। पर जब आइस टाइप वाला एबिलिटी इस्तेमाल करोगे, रिजेफरेट, ठीक है, रिजेफरेट एबिलिटी इस्तेमाल करोगे, तभी हर Pokemon को मारेगा, यहाँ तक कि घोस्ट टाइप को भी मारेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये घोस्ट टाइप के अगेंस्ट खुद खड़ा रहेगा बिना डैमेज लिए, घोस्ट टाइप की मूव से इफेक्ट नहीं देंगे, पर ये घोस्ट टाइप को हिट कर सकता है। इसके मूव्स जो है आइस टाइप में कन्वर्ट हो जाएंगे, आप बहुत सारे ड्रैगन टाइप्स को ईजिली मार सकते हो, आपके डिफेंस बूस्ट हो सकता है। इसके पास R2 move है, मेरे ख्याल से वो अटैक बूस्ट करता है या डिफेंस, मेरे को सही से याद नहीं आ रहा, पर मे बी वो डिफेंस बूस्ट करता है। ये देखो आपका डिफेंस अच्छा होगा, आपका अटैक अच्छा होगा, और 150 इसका पावर अटैक है, और विथ पावर पंच ये और भी ज़्यादा निकल जाएगा। रेस्ट स्लीप टॉक मैंने इसलिए दिया है क्योंकि आप ज़्यादा से ज़्यादा R2 move का इस्तेमाल कर पाओगे, जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने डिफेंस को बूस्ट कर पाओगे। सेम गोज पर पावर ऑफ पंच, क्योंकि थोड़ा वक्त लग जाएगा आपको बूस्ट अप होने पर, एक बार आप हो गए तो अब हो गए।
अब कोई नहीं रुक पाएगा। वो बहुत ज़्यादा डोमिनेट होता है, मैंने मास्टर लीग में बहुत इस्तेमाल किया है और ये हमेशा एक game changing Pokemon with game changing ability साबित होता है। रीजनरेट से काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है रीजेफरेट, जो एक्चुअली नॉर्मल टाइप मूव्स को आइस टाइप में कन्वर्ट कर देता है। और ये थोड़ा अलग है पर ये बेहतरीन काम करेगा, ट्रस्ट में एक बार ट्राई करके देखना, बहुत बहुत बेहतरीन काम करेगा। तो ठीक है, नंबर 5 पे था हमारे डार्क सूट के लिए, नंबर 4 पे था फायर सूट के लिए, नंबर 3 पे आ चुका है नॉर्मल सूट के लिए। अब नंबर 2 पे आता है हमारे हार्ड सूट यूजर्स के लिए। जो जितने भी हार्ड सूट यूजर हैं, आपको ये ड्रीम Pokemon में बताने वाला हूँ जो डार्क राई को काउंटर कर सकता है, लगे हाथों फोर्ट्रेस को काउंटर कर सकता है, लगे हाथों वो गेम का सबसे तेज़ Pokemon भी है और पूरे टीम का स्पीड भी बूस्ट कर सकता है। उसका नाम है एरोडैक्टाइल। सिंपल वाला नहीं, कभी भी नहीं, एरियो हम लोग यही लिख देते हैं, इतना ही काफ़ी होगा। तो ये हमने, ठीक है, इसका गलत लिखा है हमने, ए ई पहले होता है, ये आ गया। तो ये नॉर्मल एरोडैक्टिल नहीं है भाई, हम लोग इसके बारे में बात नहीं करेंगे, हम लोग बात करेंगे जो सबसे तेज़ है उसके बारे में। ये वाला ग्रीन एरोडैक्टाइल गेम का सबसे बेहतरीन हार्ड सूट के लिए एक लौता गेम में ऐसा Pokemon है जो लगे हाथों डार्क राई को रोक सकता है, बिल्कुल ही सिंगल हैंडल ही रोक सकता है, क्योंकि उससे कहीं गुना ज़्यादा तेज़ है। मैं आपको इसकी स्पीड दिखाता हूँ, 205। सिर्फ स्पीड के मामले में नहीं, इसके पास एबिलिटी है वाइटल स्पीड। अगर जिनको नहीं पता ये एबिलिटी क्या करता है, आपका Pokemon नहीं सो सकता। सेम जैसे इलेक्ट्रोबस के पास है, मैं आपको एक बार वीडियो में बना के दिखा दूंगा इलेक्ट्रोबस कैसे काम करता है। मैं इसी वीडियो में आपको दिखा देता हूँ कि इलेक्ट्रोबस कैसे काम करता है, आपको छोटा सा क्लिप दिख जाएगा वीडियो का। और साथ में ये Pokemon के पास वही एबिलिटी है जिससे ये सोएगा नहीं, प्लस ये रूस्ट इस्तेमाल कर सकता है। मतलब स्नोरलेक्स जैसा नहीं कि आपकी एचपी कम होगी तो आप कम होते जाएगी, जब मर जाओगे आराम से कोई ट्रैप करके इसलिए मार देगा, पर ये रूस्ट इस्तेमाल करके अपनी एनर्जी रिकवर कर सकता है, एचपी रिकवर कर सकता है, टेंड विंड लगा सकता है, जिससे 4 टर्न्स के लिए पूरा टीम की स्पीड मतलब बूस्ट हो जाएगा। और साथ में ये डिफॉग भी यूज़ कर सकता है, इसके पास डिफॉग है, मतलब इन केस कोई अगर स्टिकी हुए बिछा रहा है या फिर फोर्ट्रेस यूजर जो स्टिकी हुए, मतलब सॉरी का स्टिकी हुए बोल रहा हूँ, स्पाइक्स या फिर टॉक्सिक स्पाइक्स या फिर स्लैशरोज बिछा के चले जाते हैं, आपका ये लौता Pokemon अकेले दो पोकेमॉन्स को झेल लेगा आराम से, उनके काम, उनका जो फंक्शन है उसको एलिमिनेट कर देगा, डार्क राय और साथ में फोर्ट्रेस और स्टिकी वेब को भी क्लियर कर देगा। एक लौता ऐसा Pokemon है जो सारी चीज़ें एक साथ कर सकता है, जो इतना तेज़ हो, जो डिफॉग यूज़ कर सकता हो, जिसके पास एबिलिटी हो जिसे वो ना सोए और इतना ज़्यादा तेज़ हो, और भी ज़्यादा तेज़ी से किया जा सकता है। आप इसके लेडर कॉन्टेस्ट से इसका होल्ड आइटम ले सकते हैं जो इसके स्पीड को और ज़्यादा निखार सकता है। ये रिफ्लेक्ट भी यूज़ कर सकता है, ये रॉक टूम लगा सकता है, ये टॉन्ट लगा सकता है, ये हर कुछ कर सकता है। ये डार्क सूट का एक गेम चेंजर Pokemon है और भाई मैं इसी को अपने टीम में डाल रहा हूँ। मैं स्नोलेस को रिमूव करने वाला हूँ और मैं इस Pokemon के पीछे हाथ धो के पड़ा हुआ हूँ। फिलहाल मैंने इसके बहुत सारे शर्ट्स कलेक्ट करके रखे तो नहीं है, पर मैं कलेक्ट कर रहा हूँ। मैंने बहुत सारे दूसरे Pokemon के शर्ट्स कलेक्ट करके रखे हैं, उससे मैं इसका एक एटलीस्ट एक मेगा बना लूँगा और दूसरे मेगा के लिए इवेंट का इंतजार करूँगा। जिस दिन मेरे को इवेंट में दिख गया, अगर वो TDS में दिख गया, उसी वक्त ये R2 बनेगा और ये स्नोरलेक्स को मेरी टीम में रिप्लेस करेगा, क्योंकि ये फोर्ट्रेस यूजर्स के अगेंस्ट एक बहुत ही अच्छा Pokemon साबित होगा, सेम फॉर डार्कराई यूजर के अगेंस्ट भी।
और ये SR category में आता है, कोई डबल SR category में नहीं आता। ये चीप है कंपेयर टू नॉर्मल Pokemons, क्योंकि वो थोड़े ज़्यादा चीप होंगे, एटलीस्ट स्काईडाइकरा से ज़्यादा चीप है और ऐसे Pokemon से ज़्यादा चीप है जो मेरे को शायद कुछ हेल्पफुल नहीं होते, जैसे कि स्नोरलेक्स घंटा कुछ काम का नहीं अदर देन फिशर, और इनकेस लकीली आप ब्लॉक लगा लेते हो तब आपका काम आ जाता है, जो मूव सेट मैं यूज़ करता हूँ तब काम आ जाता है, पर उसके अलावा बहुत कम काम आता है। एक बार ईजिली गेंगार उसे पकड़ के मार सकता है, पर इससे गेंगार नहीं मार पाएगा क्योंकि आप उसे टॉन्ट लगा सकते हो, आप अपनी एनर्जी को रिकवर कर सकते हो और आप उससे भी ज़्यादा तेज़ हो सकते हो। ये था हमारा नंबर 2 वाला। अब नंबर 1 की बात करते हैं गाइस। लिटरली ये थोड़ा शायद आपको पता नहीं हुआ, नंबर 2 कितने को पता था आप बता सकते हो, क्योंकि मेरे को भी पता था पर थोड़ा मैं भूल भी गया था, फिर मेरे को फिर से याद दिलाया गया। पर मैंने बहुत दिन से सोचा था कि मैं Top 10 बनाऊंगा, पर फिलहाल के लिए मैं Top 5 बना रहा हूँ, फिर आगे चल के मैं Top 10 बनाऊंगा जिनमें ये इंक्लूडेड नहीं होंगे, ये अलग है वो अलग होंगे। तो अभी जो नंबर 1 पे है वो है ये AB लिखा है, तो आधे से ज़्यादा लोग समझ गए होंगे एब्सोल। तो हम लोग बात करने वाले हैं इसके बारे में, डार्कनेस एब्सोल। ये एक एस टाइप Pokemon है, लिटरली गाइस ये एक एस टाइप Pokemon है और ये R2 बनने के बाद ऐसा दिखता है, ठीक है। मूव्स के बारे में बात करें तो इसके पास जो मूव्स है ये देखो, जो डार्कराई के पास मूव होता है वही है, same to same R2 move जैसा ही, पर ये फंक्शन नहीं है, हम लोग इस चीज़ के बारे में बात नहीं कर रहे। इसका टाइप देखो, डार्क एंड फ्लाइंग टाइप, आप एक्साइटेड पावर होल्डर पहन सकते हो, या फिर आप जो क्रिटिकल हिट बूस्ट कर देते हैं फ्लाइंग टाइप के मूव्स के, तो वो उससे भी इस्तेमाल कर सकते हो उस होल्ड आइटम को। पर ये भी वो बात नहीं है, बात ये है कि R2 होने के बाद दो जी मूव इस्तेमाल कर सकता है, मतलब जो एस टाइप के Pokemon कर सकते हैं या फिर डबल SR के जैसे कर सकते हैं, ये Pokemon भी वो कर सकता है। ये 35 आई वैल्यू तक जा सकता है और डबल जी मूव लिटरली जितना ग्राउडॉन जैसे डबल जी मूव इस्तेमाल कर सकता है, या फिर जैसे टरानोटॉर डबल जी मूव इस्तेमाल कर सकता है, गार्चोम्प डबल जी मूव इस्तेमाल कर सकता है, ये भी डबल जी मूव इस्तेमाल कर सकता है। तो भाई ये गेम का एक ऐसा Pokemon है जो एस टाइप Pokemon होने के बावजूद जो जो जी मूव इस्तेमाल कर सकता है। भाई लिटरली लुकारियो और कॉम्बैट पीकाचू का दर्द समझो, उनको कैसा फील हो रहा है। वो एक ऐसे Pokemon है जो SR category में आते हैं पर वो डबल जी मूव इस्तेमाल नहीं कर सकते, और ये Pokemon जो एक एस कैटेगरी में आता है जो सबसे चीपेस्ट कैटेगरी होती है, और वहाँ से ये डबल जी मूव इस्तेमाल कर सकते हैं। भाई वो दिन दूर नहीं जब सिर्फ एस और आर टाइप के Pokemon भी डबल जी मूव्स के साथ देखे जाएंगे वर्ल्डिंग में, और ये इस गेम को और ज़्यादा बेहतर बनाता है। जो पहले फील हो रहा था कि गेम थोड़ा टाइम डेड लग रहा है, पर अब ये सारी चीज़ें जानने के बाद शायद कुछ लोगों को और ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि मेरे को ऑनेस्टली बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये एक ऐसा Pokemon है तो दो दो जी मूव इस्तेमाल कर सकते हो। और भाई जितना मैं एब्सोल को जानता हूँ, जितना मैंने मास्टर लीग में इस्तेमाल किया है या फिर दूसरे प्लेयर्स के बारे में मतलब बैटल करके देखा है, एब्सोल का जी मूव बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है और दो जी मूव होना उसके काफ़ी ज़्यादा डेंजरस बनाएगा। ऊपर से पेरिस सॉन्ग इस्तेमाल कर सकता है, ये प्लेयर अप इस्तेमाल कर सकता है, ये स्वॉर्ड डांस कर सकता है, ये टॉन्ट इस्तेमाल कर सकता है। इसके साथ साथ इसके पास इन्फेस्टेशन भी है, ऊपर से ये फ्लाइंग टाइप Pokemon भी है, फिशर से भी नेचुरली इम्यून है।
ये बहुत ज़्यादा बेहतर Pokemon है, अर्थक्वेक वगैरह सारी चीज़ों से इम्यून होगा ये, और ये Pokemon एक बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग होगा। तो भाई सूट्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हमने ज़ोरो आर्क के बारे में बात किया, डार्क सूट। उसके बाद हमने बात किया अपने हेक्सरस के बारे में, फायर सूट। उसके बाद हमने नॉर्मल सूट यूजर्स के बारे में बात किया। उसके बाद हम हार्ड सूट के लिए उतरे और फाइनली हम फ्लाइंग सूट के लिए भी Pokemon लेके आ चुके हैं। पर यहाँ पर प्रॉब्लम ये होगी कि हमने एक सूट को नज़रअंदाज कर दिया है, वो एक घोस्ट सूट। तो फिलहाल मेरे को इस Top 5 लिस्ट में वो नहीं मिला, पर शायद Top 10 लिस्ट में मेरे को वो ज़रूर मिल जाएगा कोई अच्छा Pokemon जो शायद इन सबसे ज़्यादा डोमिनेटिंग हो सकता है, इन सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ें हो सकती हैं। पर लिटरली इस फ्लाइंग एप्सोल से ज़्यादा या फिर उस एरोडैक्टाइल से ज़्यादा बेहतर Pokemon देखने को नहीं मिलेगा। मैं ऑनेस्टली बहुत ज़्यादा इंप्रेस हूँ इन दोनों Pokemon से। तो भाई ये कैसा Pokemon होगा लिटरली, ये मतलब फ्लाइंग एंड डार्क टाइप दो जी मूव इस्तेमाल कर सकता है, इसके पास 35 IV हो सकता है और मतलब सेम गारचॉम्प जैसा, और ईजिली 92, 93 के 95 के तक पहुंच सकता है, क्योंकि इतने नॉर्मली ये Pokemon पहुंच जाते हैं, मतलब एवेकन 2 के बाद ये पहुंच जाते हैं। और इसे तो R7 बनाया जा सकता है यार, बस आपको कुछ स्टोर, ठीक है, अब स्टोर वाले कैप्सूल स्टेशन से आपको कुछ कॉइन्स वेस्ट करने हैं, उसको आपको शर्ट्स मिल जाएंगे Pokemon के, उनके शर्ट्स को इसके साथ एक्सचेंज कर दो। मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर इनकेस किसी को समझ नहीं आया तो यहाँ पर देखो, ये हमने नॉर्मल वाइल्ड प्लूम के शर्ट के साथ एक्सचेंज कर दिया और मेरे को इसके दो शर्ट्स मिल गए। वैसे ही 150 कलेक्ट करना है, उसको आराम से R2 बनाना है और भाई डबल जी मूव लेना और पेल देना है ओपोनेंट्स को। ये उतना ही आसान है जितना ही साउंड कर रहा है। दो जी मूव्स, एक फ्लाइंग टाइप Pokemon, एक dark type Pokemon. Dark suit को और ज़्यादा बढ़ावा दिया गया, कुछ और नहीं मत समझना, पर ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन Pokemon होगा, लिटरली बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन Pokemon होगा ये। पहला Pokemon जो है डार्क सूट के लिए अच्छा है, ऑब्वियसली फ्लाइंग सूट के लिए भी ज़्यादा अच्छा है। दूसरा जो है हमारे ग्रास सूट और हार्ड सूट के उनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। तीसरा Pokemon जो है हमारे नॉर्मल सूट यूजर्स के लिए, वो भी बहुत ज़्यादा गेम चेंजिंग साउंड होगा, मतलब काम करेगा बस ये बिल्कुल बहुत ही बेहतर काम करेगा। नंबर 4 हेक्सरस भी बहुत ज़्यादा अच्छा फायर सूट के लिए, और नंबर 5 ज़ोरो आर्क ये भी। नंबर 4 एंड 5 जो बहुत चीप क्वालिटी के बहुत ईजिली स्ट्रॉन्ग R2 आपको मिल जाएगा। नंबर 3 में जो होगा वो भी एक काइंड ऑफ चीप ही समझ लो, क्योंकि गिल्ड वॉर में शर्ट्स मिलते हैं तो वो भी आराम से R2 बन जाएगा और डोमिनेटिंग होगा। नंबर 2 3 में से 2 नंबर थोड़ा महंगा है, ऑब्वियसली हार्ड सूट के सारे Pokemon ही महंगे होते हैं, सस्ते में आपको कुछ नहीं मिलेगा और जितना मिल सकता था आपको ग्रास में दे दिया गया। और लास्ट में सबसे चीप दो, मतलब गेम का सबसे चीप ऐसा Pokemon जो दो जी मूव इस्तेमाल कर सकता है, सबसे चीप, लिटरली इससे ज़्यादा चीप कोई होगा ही नहीं, और ये सबसे स्ट्रॉन्ग भी बन सकता है, आप ईजिली इसे अवेकन कर सकते हो। और ये यही है। तो ये थे वो जो Top 5 Pokemon जो अनएक्सपेक्टेडली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और बहुत ही डोमिनेटिंग हो गया आगे चल के। किसी ना किसी के टीम में मेरे को ये शायद दिख जाएंगे अभी से ही। पर होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।